Hi friends, change your reality to manifest faster. मतलब अपनी जो प्रेजेंट रियलिटी है, प्रेजेंट जो सिचुएशन चल रही है हमारी लाइफ में, उसको सबसे पहले हमें CHANGE करने की ज़रूरत है अगर हम चाहते हैं कि जल्दी जल्दी MANIFEST कर लें। सी, हम टेक्निक्स कर रहे हैं, सारे टेक्निक्स कर रहे हैं, लेकिन हमारी जो लाइफ की अभी जो भी प्रॉब्लम चल रही है, जो भी विशेज़ हैं, ओके, जो भी रुकावटें हैं जिसके लिए हम टेक्निक्स कर रहे हैं, ठीक है, वो सब चीज़ें MANIFEST क्यों नहीं हो रही हैं, ठीक है, क्योंकि उन्हीं प्रॉब्लम्स के बारे में हम बार बार बात कर रहे होते हैं। अपनी नेगेटिविटी को एलिमिनेट करना किसी टेक्निक करने से भी पहले ज़रूरी है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपको करना क्या है सबसे पहले। तो आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, ब्लॉकेजेस हैं, उसके बारे में बार बार बोलना बंद कीजिए, बल्कि अभी से अपनी जो प्रेजेंट रियलिटी है उसको शिफ्ट कीजिए, एनर्जी को CHANGE कीजिए। मतलब अभी आपको ना सिर्फ इतना बोलना है कि सब ठीक है। अब यहाँ पे दिक्कत ये आएगी कि इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, स्पेसिफिक पर्सन का कॉल आ रहा है ना, JOB है, HEALTH ख़राब है, और भी पता नहीं अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स है, फिर उसमें हम कैसे बोलें कि सब ठीक है। बट सबकॉन्शियस को ना आपको ये बताते रहना होता है कि सब ठीक है एंड अभी सब चीज़ें CHANGE हो रही हैं, because subconscious तो वही लेगा। अगर आप बार-बार अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बोलोगे बहुत ब्लॉकेजेस है, मुझसे बात नहीं कर रहे हैं, एक ही प्रॉब्लम को फ्रेंड से, फैमिली से, न जाने किस किस से डिस्कस कर रहे हो, आप अपनी प्रॉब्लम के लिए AFFIRMATION तो दे ही रहे हो, दूसरों से भी दिलवा रहे हो, तब वहाँ पे रुकावटें आती हैं। सबसे पहले ज़रूरी है किसी भी टेक्निक को उठाते हो, MANIFESTATION में लगाते हो, अपनी विशेस को पूरा करने के लिए कोई भी उपाय करो, कोई रेमेडी करो, उन सबसे पहले अपने अंदर की नेगेटिविटी को एलिमिनेट करो। कैसे करोगे? बहुत सारे वीडियोस अपलोडेड हैं नेगेटिविटी एलिमिनेट करने के लिए। और सिंपल तरीका अगर मैं बताऊं, जितने भी डर हैं आपके दिल में ना, जो भी तकलीफ़ें हैं, जो भी पास्ट के ट्रॉमास हैं, जो भी चीज़ें हैं जो आपको रोके हुए हैं या जो अनवांटेड हैं, उसको एक पेपर पे लिखिए ब्लैक कलर के पेन से और उसको जला दो, बर्न कर दो। एंड उसके बाद स्टार्ट सेइंग कि अभी नेगेटिविटी सब एलिमिनेट हो गया, नाउ सब कुछ पॉजिटिव है, मेरे आसपास भी, मेरे अंदर भी। क्योंकि सबकॉन्शियस को जैसे ही आप ये बताओगे ना कि आपकी लाइफ अब POSITIVITY की तरफ है, अब पॉजिटिव ट्रैक पे है, तो फिर हम POSITIVITY ही अट्रैक्ट करनी शुरू कर देते हैं, खुशियाँ ही अट्रैक्ट करनी शुरू कर देते हैं। और ये चीज़ मैं यहाँ पे क्यों बता रही हूँ, क्योंकि ऐसा ही कुछ करके किसी ने अपनी विशेज़ को MANIFEST किया है। विशेज़ तो अभी स्टिल पेंडिंग है, लेकिन हाँ, अपनी लाइफ में अपनी सिचुएशंस को ट्रांसफॉर्म करना शुरू कर दिया है।
मतलब उनको ये चीज़ समझ में आ गई है कि जब तक हम नेगेटिविटी एलिमिनेट नहीं करेंगे, हल्का लाइटर फील नहीं करेंगे, ठीक है, सिर में तो इतना सारा बोझ रखा हुआ है परेशानियों का, गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन, ओके, पास्ट का जितना हमें दुख मिला हुआ है वो सब घेर के रखा है, और फिर हम सोच रहे हैं कि खुशियाँ आ जाएं। खुशियों के लिए जगह तो बनाओ, दिमाग को खाली तो करो। सो अपने ब्रेन को प्लीज़ बिल्कुल एकदम से वकेट करिए, खाली कर दीजिए उसको। जितनी भी थॉट्स आपने रखी हुई हैं ब्रेन में उन सबको एलिमिनेट करो। ओके, ये दो SUCCESS स्टोरीज इस वीडियो में आगे हैं, उसमें आपको दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी जिनसे कि आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो, अपने नेगेटिव थॉट्स को एलिमिनेट कर सकते हो। प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। एक चीज़ और बता दूं, रियलिटी को शिफ्ट कैसे करते हैं। अभी मान लीजिए कि आपके स्पेसिफिक पर्सन का कॉल नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, आप अभी से ये बोलना शुरू करो, I know he loves me and वो मेरे बारे में ही सोच रहे हैं, मुझे कॉल करेंगे। JOB नहीं मिल रही है, I know मेरे लिए कोई बहुत अच्छी JOB वेट कर रही है और वो बहुत जल्दी मुझे मिलने वाली है JOB, ठीक है। सो प्रॉस्पेरिटी सक्सेस मेरी है। जैसे ही आप ये बोलना शुरू करते हो, आप अपनी एनर्जी, अपनी वाइब, अपने ऑरा, सब चीज़ों को पॉजिटिव कर लेते हो, शिफ्ट कर देते हो अपनी रियलिटी को। ओके, जैसे ही आपने अपनी रियलिटी को ट्रांसफॉर्म किया, शिफ्ट किया, सारी FREQUENCY आपकी जो थॉट की है वो पॉजिटिव हो गई, राइट। तो पॉजिटिव वाइब्रेट करोगे तो पॉजिटिव ही तो अट्रैक्ट करोगे ना, सिंपल। सो आज से, अभी से जिस जो जितने भी लोग MANIFESTATION में लगे हैं, सबसे पहले अपनी रियलिटी को शिफ्ट करो। सबसे पहले जो अभी प्रेजेंट आपके माइंड में है कि ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसा है, वैसा है, सिर्फ ये सोचो कि सब है, सब होगा, ओके, और ज़रूर होगा, ठीक है। सो अपने आप को प्लीज़ इस आ, क्या बोलूँ मैं, इस विश्वास के साथ भरो, ठीक है। एंड फिर आप छोटी सी भी टेक्निक अगर अप्लाई करते हो सेल्फ लव के साथ, वो डेफिनेटली MANIFEST होके देगी। सो आइए चलिए सुनते हैं ये दो SUCCESS स्टोरीज आगे एंड सीखते हैं इनसे कि हमें आ, जानते हैं इनसे कि हमें क्या सीखने के लिए मिलता है, ठीक है। चलिए।
हाय फ्रेंड्स, आज दो SUCCESS स्टोरीज़ हैं आप लोगों के लिए, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले ये लिखती हैं, hello ma'am, thank you so much for for guiding and sharing goddess Hecate का ritual with everyone. You are my guardian angel, thank you dear, I love you so much ma'am. <laughs> अच्छा, आज मैं गॉडेस हेकाटे की SUCCESS STORY शेयर करना चाहती हूँ मैम। मैंने आ, आप उनको आपके चैनल पर पब्लिक ग्रैटिट्यूड के लिए ऑफरिंग दी थी, तो प्लीज़ प्लीज़ मैम आप मेरी ये स्टोरी शेयर कीजिएगा। मेरी और मेरे एसपी कुछ रीज़न के कारण लड़ाई हो गई थी जिसमें उनका कोई दोष नहीं था। मुझे उनसे बात करनी थी और माफ़ी मांगनी थी, हमारी बात नहीं हो पा रही थी। मैं एक नवंबर को ट्रैवलिंग में अकेले थी तो मुझे उनसे बात करनी थी, इश्यूज़ सॉल्व करने थे। मैंने गॉडेस हेकाटे से प्रे किया मैं उनकी की हमेशा साथ रखती हूँ। मैंने उनको ऑफरिंग भी की और मेरे एसपी का सामने से कॉल आया, हमने पाँच घंटे बात की, उन्होंने मुझे माफ़ कर दिया और मुझसे पॉजिटिवली बात की। थैंक यू सो मच, आपकी टेक्निक्स और गाइडेंस बहुत वर्क करती है। Thank you universe, thank you goddess Hecate, thank you Mahadev, thank you dear, thank you so much for this lovely success story. एक SUCCESS STORY और है और ये ये भी इम्पोर्टेंट है सुनना, क्योंकि किस तरह से हम अपनी नेगेटिविटी से बाहर निकल पाते हैं और अपने आप को हल्का महसूस करते हैं, क्योंकि वही चीज़ हमें फिर लाइफ में आगे बढ़ने में मदद करती है। आइए सुनते हैं ये क्या लिखती हैं। Hi ma'am, good evening, how are you? Today I receive my manifestation. To be honest, I am so new to the law of attraction और MANIFESTATION. कॉन्शियस मैनिफेस्टिंग कैसे करें, और I am grateful कि मुझे इतनी छोटी एज में ये नॉलेज का लाभ हुआ, क्योंकि मेरी फैमिली में मुझे छोड़कर ये पावर किसी को नहीं पता। तो मेन पॉइंट पर आते हैं। मैंने आपको कुछ मंथ पहले कांटेक्ट किया, तब तो मैं बहुत ही न्यू थी ये सब के लिए, थोड़ा लर्न कर रही थी और फेल भी हुई of course, but I am glad कि फेल होके मैंने गिव अप नहीं किया। Uh, तो मेन ओके मेन मेरे करियर में और मेरे और मेरे बाबा के साथ के RELATIONSHIP थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी था। सो मैंने पहले आप जैसे बोले थे मैंने वैसे ही गॉडेस ललित से प्रेयर किया, उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की, बट टू बी ऑनेस्ट मेरा सेल्फ लव बहुत ख़राब था। बट अभी धीरे धीरे प्रैक्टिस करी करा है तो इम्प्रूव होने का और अच्छा इम्प्रूव हो रहा है एंड रिजल्ट भी मिल रहे हैं। मैं आज खुद के लिए स्टैंड लेके मेरे बाबा से बोला मैंने कि जो भी करियर पाथ में में मैं हूँ उसमें मुझे मेरा फ्यूचर नहीं दिख रहा है, और वो तुरंत मान भी गए। और इन रियलिटी मेरे बाबा वैसे बिल्कुल भी नहीं हैं, बड़े स्टबर्न हैं। अच्छा, और खुद की मर्ज़ी जैसा होता है वैसे एक्ट करते हैं। ओके, इसके बाद ये लिखती हैं तो जैसे मैंने बोला कि गॉडेस ललित के साथ मेरा थोड़ा वर्क नहीं हुआ, तो उसके बाद मैंने थोड़ा ब्रेक लिया फॉर अप्रॉक्सीमेटली टू वीक्स। उसमें मैंने जर्नलिंग की, जो भी हर्ट हो रहा है, जो भी नेगेटिव थॉट्स हैं वो सब लिखे और एक दिन बर्न कर दिया और बोला all my negativity is not burn is now burned, I am clean and surrounded by positive energy. और दूसरे मेथड जो मैंने ट्राई किए वो हैं, अच्छा एक मैंने आप लोगों को स्विच वर्ड बताया था जो इन्होंने यूज़ किया है एंड काफ़ी अच्छा है, वो काली माँ का है, सिक्स वन थ्री महाकाली शील्ड ऑन। इसको अगर हम चांट करते हैं या एनर्जी सर्कल में बना के अपने पास रखते हैं तो ये हमें काफ़ी मदद करता है और उसने इन्हें काफ़ी मदद की है। ओके, फिर लेफ्ट हैंड पे नंबर ट्वेंटी फोर लिखा है इन्होंने। और उसके बाद ये लिखती हैं कि And every night before going to sleep I use to visualize कि मेरा जो विश है वो फुलफ़िल हो गया। I am so grateful. आज मुझे पूरा हल्का हल्का लग रहा है, ऐसा फील हो रहा है कि इतने दिन तक का ओके uh, okay, बहुत बड़ा बोझ उतर गया है सिर से। And thank you so much ma'am, I am grateful that I got to know you. Thank you dear, thank you for this. And yes, आप लोगों को एक चीज़ बता देती हूँ, नेगेटिविटी को एलिमिनेट आप ज़रूर करते रहें। विशेज़ के लिए टेक्निक्स कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। हम जितने भी टेक्निक्स डालते हैं, अगर विशेज़ के लिए डाल देते हैं कि विशेज़ MANIFEST होंगी, आप सब फटाफट से उन सारे टेक्निक्स को करने में लग जाते हो। लेकिन ये सारे टेक्निक से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, अगर आप अपने अंदर की नेगेटिविटी को एलिमिनेट कर लोगे तो बिना किसी टेक्निक के भी अपनी विशेज़ MANIFEST कर लोगे, अपनी ही लाइफ में एक अलग सा CHANGE आप देखोगे। ओके, सो प्लीज़ जितने भी नेगेटिव नेगेटिविटी एलिमिनेशन के टेक्निक्स होते हैं, स्विच वर्ड्स होते हैं, उनको इग्नोर मत करो। अपने लिए डेफिनेटली रोज़ाना कुछ ना कुछ ज़रूर करो। हर दिन हम एनर्जी से घिरे हुए होते हैं, नहीं पता हम कब नेगेटिव और पॉजिटिव एनर्जी दोनों एक साथ एब्जॉर्ब कर लेते हैं। So negativity is only to be eliminated, उसको एलिमिनेट करते रहो अपनी लाइफ से। आप चाहे एक दिन में करो, दो दिन में, ये एक हफ्ते में करो, कोई प्रोसेस अपने लिए, आ, कोई रिचुअल करो, पर ज़रूर करते रहो। So that's all, thank you so much and God bless you all.